ओके, तो आज हम लोग पढ़ेंगे Right to Information के बारे में, मतलब RTI kya hota hai उसके बारे में, RTI Act 2005 क्या है उसके बारे में, RTI का आ, क्या विशेषता है उसके बारे में, RTI का एडवांटेजेस क्या क्या है उसके बारे में, और हम लोग पढ़ेंगे कि RTI हम लोग कैसे दायर कर सकते हैं, कैसे हम लोग फाइल कर सकते हैं RTI का कोई भी एप्लीकेशन। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्क्रीन के सामने जो आप देख रहे हैं वो है RTI का लोगो, जो आप लोग स्क्रीन के सामने देख सकते हैं। ठीक है, अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो RTI kya hota hai इसके बारे में हम लोग जानते हैं। ठीक है, तो RTI जो है वो एक एक्ट है पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो बनाया गया एक कानून है, एक एक्ट है, जिसके द्वारा रूल्स और रेगुलेशंस और जो प्रक्रिया होता है किसी भी इंडियन सिटीजन को Information जानने के बारे में, उसके बारे में लिखा गया है, उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, RTI एक्ट के अंदर RTI एक्ट के अंदर किसी भी इंडियन सिटीजन को कोई भी पब्लिक अथॉरिटी से, मतलब जो भी ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, जो भी ऐसा बॉडी, जो भी ऐसा संस्थान जो पब्लिक के लिए काम करता हो, जो पब्लिक अथॉरिटी के अंडर अंतर्गत आता हो, उससे Information लेने का पूरा पूरा हक है और उस पब्लिक अथॉरिटी को Information देना ही देना होगा, तुरंत देना पड़ेगा एक्सपीडिशियसली या फिर तीस दिन के अंतर्गत देना पड़ेगा। ठीक है, मैक्सिमम पीरियड कितना है, तीस दिन के अंतर्गत। अब अगर किसी भी पिटिशनर, मतलब जो भी पिटिशन दिया हुआ है, एप्लीकेशन दिया हुआ है Information के लिए, अगर उसका लाइफ और फ्रीडम का बात है, अगर उसका ज़िंदगी और स्वतंत्रता का बात है, तो वो जो पब्लिक अथॉरिटी है उसको 48 घंटा के अंतर्गत जवाब देना पड़ेगा, उसको Information देना पड़ेगा जो वो पिटिशनर, जो वो एप्लीकेशन करने वाला उससे डिमांड किया हुआ है। ठीक है, तो ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है, बहुत इंपॉर्टेंट इसका रूल है, कानून है। ठीक है, तो ये जो एक्ट है, ये जो एक्ट है ये बताता है कि कोई भी पब्लिक अथॉरिटी जो है उसको अपना रिकॉर्ड्स, उसका जो भी डाटा है वो रिकॉर्ड्स है, और जो ऐसा कोई भी रिकॉर्ड जो पब्लिक के लिए हेल्पफुल हो या जो पब्लिक के नज़र में आना चाहिए, उसको वो कंप्यूटराइज करके रखेगा, ताकि जब भी पब्लिक उससे कोई भी डिमांड करेगी, कोई भी रिकॉर्ड के बारे में डिमांड करेगी, तो उसको वो रिकॉर्ड फटाक से देना पड़ेगा, वो Information तुरंत से जो पब्लिक है उसको पब्लिक डोमेन में देने के लिए ज़्यादा टाइम न लगे और प्रोएक्टिवली फटाफट वो दे सके। ठीक है, और इससे एक और फ़ायदा क्या होगा, फ़ायदा ये होगा कि जो सिटीजन होगा वो बहुत, उसको RTI दायर नहीं करना पड़ेगा और वो आसानी से, बहुत जल्दी से, अच्छे रूप से, फटाक से वो जो है सो Information कोई भी पब्लिक अथॉरिटी से ले सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं कि ये लॉ कब बना था। तो ये लॉ बना था 2005 का बारह पंद्रह जून को ये पार्लियामेंट से पास हो गया था, ठीक है। और ये धीरे धीरे फोर्स में आया 12 अक्टूबर 2005 को, मतलब ये कानून लागू हो गया 12 अक्टूबर 2005 को, ठीक है। कहा जाता है, ऐसा रिकॉर्ड है कि हर दिन लगभग लगभग अड़तालीस सौ RTI भारत देश में फाइल किया जाता है, मतलब अड़तालीस सौ four thousand eight hundred R T I जो है वो हर साल फाइल किया जाता है, इंफॉर्मेशंस मांगा जाता है, ठीक है। पहले दस साल में RTI एक्ट का पहला दस साल में, मतलब 2005 से 2015 तक में सत एक करोड़ पचहत्तर लाख RTI जो है वो फाइल हो चुका है। सोचिए कितना अमाउंट है, कितना ज़्यादा RTI file हो चुका है और कितना हेल्पफुल है ये चीज़, ये RTI एक्ट कितना हेल्पफुल है, ठीक है। कहा जाता है RTI जो है वो एक फंडामेंटल राइट है हर सिटीजन्स के लिए। RTI एक्ट एक फंडामेंटल राइट्स है हर सिटीजन के लिए। और RTI Act 2005 के अंतर्गत जितना भी अथॉरिटीज़ है, जितना भी कानून का, जितना भी बॉडीज़ है, जितना भी संस्थान है, उसको हम लोग क्वासी जुडिशियल बॉडी कहते हैं, मतलब अर्ध न्यायिक बॉडीज़ कह सकते हैं, ठीक है। ये एक्ट जो बना था वो बोला गया कि जो फंडामेंटल राइट्स सिटीजन्स को मिला हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में, उसमें और एक एडिशन था, उसको बढ़ाने के लिए, उसको और अच्छा करने के लिए, उसको बेहतर करने के लिए ये एक्ट को जोड़ा गया। और ये एक्ट आता है फ्रीडम ऑफ स्पीच के अंतर्गत, ठीक है, मतलब आर्टिकल 19 के अंतर्गत। अब बात करते हैं कि Right to Information को कौन गवर्न करता है, किसके अंतर्गत Right to Information गवर्न किया जाता है, उसको कौन चलाता है, ठीक है, उसको Information कौन देता है हम लोग को। तो सेंट्रल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे कौन Information देता है, सेंट्रल Information कमीशन नाम का एक कमीशन है, वो हम लोग को Information देता है। उसमें कौन होता है, चीफ Information कमिश्नर जो है वो हर सेंट्रल डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज़ को हेड करता है, ठीक है। और चीफ Information कमिश्नर के अंतर्गत अंडर आता है PIO, मतलब पब्लिक Information ऑफिसर्स, जो कि Information जुगाड़ करता है कहाँ से, सेंट्रल डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज से, ठीक है। और जो CICs होते हैं, मतलब चीफ Information कमिश्नर्स और चीफ Information कमीशन जो होता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है डायरेक्टली, कोई भी सरकार के अंडर वो नहीं आता है, ठीक है, वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अंडर काम करता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग स्टेट Information कमीशन के बारे में। तो स्टेट Information कमीशन भी सेम है, स्टेट पब्लिक Information कमिश्नर जो है वो स्टेट का सारा भी डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज़ को हेड करता है, ठीक है, Information के लिए। और स्टेट पब्लिक Information कमिश्नर के अंतर्गत आता है स्टेट पब्लिक Information ऑफिसर्स, जो कि स्टेट गवर्नर के अंदर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेंट्रल में कौन आता है, प्रेसिडेंट के अंदर, और स्टेट में आता है स्टेट गवर्नर के अंतर्गत। अब SIC और CIC जो है, मतलब स्टेट Information commission और सेंट्रल Information कमीशन जो है वो दोनों इंडिपेंडेंट बॉडीज़ है, मतलब वो दोनों स्वतंत्र बॉडी है, वो किसी भी सरकार के अंतर्गत नहीं आता है। और CIC जो है सेंट्रल Information कमीशन जो है उसका कोई भी न्याय क्षेत्र में नहीं आता है, मतलब SIC जो है, जो स्टेट Information कमीशन है वो CIC के अंतर्गत, सेंट्रल Information Information कमीशन के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है, उसका जुरिस्डिक्शन में नहीं आता है, मतलब दोनों अलग अलग है, दोनों इंडिपेंडेंट है, दोनों स्वतंत्र है, ठीक है। अब बात करते हैं फीस के बारे में, तो कैसे दायर किया जाए RTI एक्ट, ठीक है, सॉरी RTI। तो RTI दायर करने के लिए आपको चाहिए सबसे पहले एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा, एक पोस्टल ऑर्डर या डीडी या फिर एक बैंक का चेक जो कि अकाउंट्स ऑफिसर के पास जाएगा, कि जिस पब्लिक अथॉरिटी से आप Information मांग रहे हैं उसके पास, और आपको उसमें फ़ीस देना पड़ेगा, जो भी फ़ीस आपको Information मांगने के लिए मांगा जाएगा, ठीक है, वो आपको फ़ीस देना पड़ेगा और आपको पब्लिक Information ऑफिसर के पास भेज देना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप डिसएडवांटेज कम्युनिटी कम्युनिटी से हैं, मतलब ट्राइब से हैं, एस टी से हैं, एस सी से हैं, तो आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं अगर अगर ऐसा PIO मतलब पब्लिक Information ऑफिसर चाहे तो आपको एक्स्ट्रा पैसा भी देना पड़ सकता है, क्योंकि उसको हो सकता है कि वो एक्स्ट्रा काम करेगा, वो एक्स्ट्रा उसको दिक्कत होना पड़ेगा, उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा Information लाने में, तो वो आपसे एक्स्ट्रा कॉस्ट भी कॉस्ट भी आपको बोलेगा कि दीजिए, आप ज़्यादा पैसा दीजिए क्योंकि Information लेने में बहुत तकलीफ़ हो रहा है हमको, ठीक है। अब RTI एक्ट में ये लिखा हुआ है, ये बताया गया है कि कैसे आपको एक्स्ट्रा पैसा क्यों चार्ज किया जा रहा है, ठीक है। तो PIOs मतलब पब्लिक Information ऑफिसर जो है वो आपको बता दिया जाएगा कि आपको एक्स्ट्रा पैसा क्यों चार्ज किया जा रहा है, जिस भी Information से आप, जो भी Information आप मांग रहे हैं उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा क्यों दिया मांगा जा रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं डिजिटल RTI सिस्टम क्या होता है। तो चूंकि दुनिया डिजिटली हो रहा है तो RTI भी डिजिटल है, ठीक है। तो RTI पोर्टल नाम का एक वेब पेज है, एक इंटरनेट पर एक पेज है जिसमें कि सारा Information जो कि आप अपीलिएट अथॉरिटी मतलब जिस भी अथॉरिटी से आप अपील करेंगे उसके बारे में सारा Information वहाँ पर लिखा रहेगा। और PIOs मतलब पब्लिक Information ऑफिसर्स के बारे में भी सारा Information जो है वो उस वेब पेज पे RTI पोर्टल पे दिया रहेगा, जहाँ पर आप फट से जाइए और सर्च कर सकते हैं अपना Information, ठीक है। और भी बहुत सारे चीज़ों का Information वहाँ पर दिया जा रहा दिया जाता है, ठीक है। जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत पब्लिक अथॉरिटीज़ आती है या स्टेट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत जो भी पब्लिक अथॉरिटीज़ आती है उसका भी सारा Information यहाँ पर RTI पोर्टल में दिया रहता है, ठीक है। तो हम लोग समझ गए RTI kya hota hai, RTI Act 2005 kya hai, RTI एक्ट के फ़ायदे क्या क्या हैं और RTI एक्ट का कैसे हम लोग दायर कर सकते हैं, RTI कैसे डिजिटल हो रहा है और RTI को गवर्न कौन करता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि RTI को गवर्न कौन करता है और CIC मतलब सेंट्रल Information कमीशन और SIC मतलब स्टेट Information कमीशन दोनों अलग अलग कैसे होता है, ठीक है। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी करिए, ठीक है। चलिए, थैंक यू.